तो we'll start with next question, question number 13. अच्छा क्वेश्चन है, ऑफ कोर्स, uh, थोड़ा सा आपको सोचना पड़ेगा क्वेश्चन पे, सिंपल है। और फोर्स कांस्टेंट क्या होता है पता होना चाहिए, जो मैंने लास्ट लेक्चर में बताया था। तो how many of you remember what is force constant? Force upon extension, very good, F by small L या delta L. A metal wire of length L1 and area of cross section A is attached to a rigid support. Another metal wire of length L2 and of the same cross-sectional area, तो दोनों वायर का एरिया सेम है, is attached to the free end of the first wire. तो पहला वायर rigid support से अटैच किया और सेकेंड वायर फर्स्ट वायर के फ्री एंड से अटैच कर दिया। A body of mass M is then suspended from the free end. उसके नीचे आपने एक बॉडी लगा दिया है सेकेंड वायर के नीचे, right. If Y1 and Y2 are Young's moduli of the wires respectively, the effective force constant of the system of two wires is. तो दो वायर का मिला के मतलब इफेक्टिव फोर्स कांस्टेंट कितना होगा, ऐसा क्वेश्चन है। ओके, तो let us see how to solve this question. तो क्वेश्चन में क्या बोला है आपको, सबसे पहले एक rigid support है, rigid support के नीचे एक वायर है, there is a wire. इस वायर का cross sectional area A, length L1, तो you have a cross sectional area A and length L1. Then इसके नीचे और एक वायर है, there is another wire of length L2, इसके नीचे है, I just shift it, मैं शिफ्ट कर दूंगा इसको बाद में। Area of cross section same दिखाना था, सेम cross sectional area है, ऐसा मान लो अब। ओके, तो you have something like this, good, more और लेस सेम दिख रहा है अब। तो यू हैव टू वायर्स, पहले का लेंथ L1, दूसरे का लेंथ L2, और इसके नीचे एक लोड लगा दिया, इसके नीचे एक लोड लगा दिया। पहले वायर का Young's modulus जो था वो था Y1 और दूसरे का है Y2। इसका एरिया है A, इसका भी एरिया है A, करेक्ट। आपको पूछा है what is the effective force constant, effective force constant. तो सबसे पहले मुझे ये बताओ कि ये दोनों वायर्स सीरीज में है कि पैरेलल में है? Series. How do you identify when something is in series और इन पैरेलल? सीरीज और पैरेलल अगर मैंने बोला कि बताओ how do you define series combination, कैसे डिफाइन करते हो, कैसे करते हैं? जब दो वायर्स में, दो स्प्रिंग्स में, दो रेजिस्टेंस में, दो कैपेसिटर में, दो इंडक्टर में जब सिर्फ एक पॉइंट कॉमन हो, एक टर्मिनल कॉमन, उसको बोलते हो सीरीज। तो यहाँ पे आप देख रहे हो पहले और दूसरे वायर में एक ही पॉइंट कॉमन है, इसको क्या बोलते हैं? सीरीज, सीरीज कॉम्बिनेशन। और अगर ऐसा लगा दिया तो ये बन जाएगा parallel combination. You need to remember this, series में एक ही पॉइंट कॉमन होता है, ठीक। तो आगे काम में आएगा, 12th में इस पे बहुत क्वेश्चंस आते हैं। तो अगर आपके पास दो वायर सीरीज में है तो effective force constant, जिसको मैं के इक्विवेलेंट बोलूंगा, क्योंकि फोर्स कांस्टेंट को हम के से डिनोट करते हैं, capital F by delta L, force upon change in length, इसको बोलते हो फोर्स कांस्टेंट, डिनोट करते हो के से। If the two wires are in series then the formula for force constant is 1 by K one plus 1 by K two, ऐसा आता है। आपने रेजिस्टेंसेस पढ़ा है क्या? Resistances in parallel in series, yes और नो? यस। तो do you remember what was the formula for two resistors in parallel? 1 by R equivalent equal to 1 by R one plus 1 by R two. तो वैसा ही फॉर्मूला है। वायर्स इन सीरीज का फॉर्मूला और रेजिस्टेंस इन पैरेलल का फॉर्मूला सेम होता है। वायर इन सीरीज का फोर्स कांस्टेंट का फॉर्मूला और रेजिस्टेंस इन पैरेलल का फॉर्मूला सेम होता है, तो सेम आ गया। अब आपको सिर्फ के वन और के टू फाइंड करना है। You are just suppose to find out K one and K two. How will you find out K one and K two? Is simple. What is Young's modulus by the way? क्या था? F L upon A delta L. एक काम करता हूँ, ए को शिफ्ट कर देता हूँ, कैपिटल एल को भी शिफ्ट कर देता हूँ, तो क्या बचा? F by delta L. A को लेके गए लेफ्ट हैंड साइड पे, एल को भी लेफ्ट हैंड साइड पे, तो ये आ गया एफ बाय डेल्टा एल। इसको तुमने क्या बोला था? Force constant. तो पहले वायर का force constant, force constant of first wire, पहले वायर का फोर्स कांस्टेंट क्या आएगा? What will be the force constant of first wire? K one equal to K equal to Y A by L. दोनों वायर का Young's modulus सेम है क्या? नहीं। तो के वन क्या लिखोगे? Y one, A is same upon L one. और के टू क्या लिखोगे? Y two A by L two. तो ये दोनों इक्वेशंस इक्वेशन नंबर 1 में सब्स्टिट्यूट कर दोगे, तो from 1 and 2, from 1 and 2 what you will get is, from equation number 1 and 2, 1 upon K equivalent equal to 1 by K one, 1 by K one, इसका रेसिप्रोकल क्या आएगा? L one upon A Y one बराबर plus 1 by K two L two by A Y two. Very good. तो 1 upon K equivalent equal to A common निकाल लो डिनोमिनेटर से, तो 1 बाई ए क्या आ गया? L one by Y one plus L two by Y two. Cross multiply, cross multiply कर लो, तो 1 by K equivalent equal to 1 by A जाना क्या घर पे? तो इधर ध्यान दो, L one Y two, L one Y two plus L two Y one upon Y one into Y two. Okay, therefore K equivalent equal to, बताओ के इक्विवेलेंट क्या आएगा? तुमने हंस लिया है, मेरे को भी मौका चाहिए। No one else, no one will speak in between. बताओ, अगर वन अपॉन के इक्विवेलेंट दिया है मैंने तो मुझे के इक्विवेलेंट बताओ। बोलो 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 बोलो। वन अपॉन टू का रेसिप्रोकल क्या होता है? वन अपॉन टू का रेसिप्रोकल क्या होता है? हाँ, तो वन अपॉन के इक्विवेलेंट का रेसिप्रोकल क्या होगा? हाँ, क्या आएगा बताओ? जो डिनोमिनेटर में वो न्यूमरेटर में, और जो न्यूमरेटर में वो डिनोमिनेटर में। तो A Y one Y two upon L one Y two plus L two Y. देखो ऐसा कुछ तो होगा ऑप्शन में, C A Y one Y two upon L Y one L two Y two L one, option number C. Next question. Okay, तो let us move to the next question. अच्छा क्वेश्चन है, इस पे बहुत सारे टाइप के क्वेश्चंस बन सकते हैं। और four identical hollow cylindrical columns, four identical, identical मतलब जिनका लेंथ सेम होगा, जिनका रेडियस सेम होगा, थिकनेस सेम होगा। कल ही बताया था, आइडेंटिकल मतलब they have the same dimensions basically. Support a big structure of mass M. चार आइडेंटिकल हॉलो cylindrical columns है which support a big structure of mass M. बता सकते हो ऐसा कहीं देखा है तुमने? देखा है, हंड्रेड परसेंट देखा है, हर दिन देखते हो, यूज भी करते हो। Four hollow cylindrical column supports a big bench, मतलब टेबल जैसा कुछ, राइट? तो this is what they are trying to tell you कि ये एक टेबल जैसा स्ट्रक्चर है जो ऊपर का प्लेन सरफेस होता है, that is big structure of mass M, और चार उसके पाव है, four legs. Okay, the inner and outer radii of column, क्योंकि हॉलो था, हॉलो था इसका what is the meaning of hollow? Hollow मतलब अंदर से पोकल, हाँ, कोई अंदर कोई सब्सटेंस नहीं है, तो जो भी सब्सटेंस है वो एक थिन थिन एरिया में है। तो इन्होंने बोला है the inner and outer radii of column are R one and R two respectively. Assuming the load distribution to be uniform, the compressional strain of each column is.
Where Y is the Young's modulus of the column. Question बहुत ही सिंपल है, सिर्फ क्वेश्चन घुमा घुमा के पूछा है आपको। तो first of all you need to imagine, ऐसा है कि हमारे पास what we have is we have four hollow cylindrical columns. अभी मैं हॉलो दिखा नहीं रहा, मैं अलग से ड्रॉ कर दूंगा। तो फिलहाल तो सिर्फ इतना ध्यान रखो कि चार लेग्स है ऐसे, there are four such legs, just a minute, okay. तो चार ऐसे लेग्स हैं मोर और लेस, टेबल के चार लेग, एंड देन उसके ऊपर एक बिग स्ट्रक्चर है जिसका मास है, उसके ऊपर, उसके ऊपर एक बिग स्ट्रक्चर है, समथिंग लाइक दिस। अभी इमेजिन कर लेना because I will not be able to draw diagrams properly here. तो ऐसा कुछ है। आगे बोला है कि ये जो लोड है, मतलब ये जो मास है, इसका डिस्ट्रीब्यूशन uniform है। What do you mean by uniform distribution? सब पे इक्वल लोड। फॉर एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल के लिए देखते हैं, मान लो मास हंड्रेड टेन किलोग्राम है और जी की वैल्यू टेन है। मास इज टेन, ये जो ऊपर का स्ट्रक्चर है उसका मास टेन और जी की वैल्यू टेन, तो व्हाट इज द लोड? हंड्रेड, क्योंकि एम जी लोड होता है। और अगर ये लोड इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड हुआ तो हर एक पे कितना जाएगा? Twenty five, twenty five, right, correct. मतलब अगर एम जी लोड होगा तो हर एक पे कितना जाएगा? M G by four, M G by by four. Look, option B और डी में से एक, एम जी बाई फोर, है ना। ऐसे ट्रिक्स बनते हैं। तो जहां पे फोर नहीं है वो आंसर नहीं आ सकता, ये तो पक्का हो गया। तो M G by four directly solve करेंगे हम लोग, सॉल्व तो करेंगे ही, लेकिन डायरेक्टली सॉल्व करेंगे इसको। अच्छा, ये ऑप्शन नंबर बी और डी सेम दे, सेम दे दिया क्या? नहीं, अलग है, अलग है, अलग है, अलग है, don't worry. R two square minus R one square और नीचे R one square minus R two square. अभी ये जो चार लेग थे ना, ये चारों के चारों कैसे थे? हॉलो थे। तो दिस वाज हॉलो। अभी हॉलो का मतलब भी समझ लो, यू ऑलरेडी नो दिस। और वो cylindrical है। डू यू रिमेम्बर सिलेंडर का cross-sectional area क्या होता है? मैंने बताया था, याद है क्या? नहीं, नहीं, क्रॉस सेक्शनल, क्रॉस सेक्शन क्या होता है, शेप क्या होता है क्रॉस सेक्शन का? सर्कुलर। तो सिलेंडर का जो क्रॉस सेक्शन होता है वो सर्कुलर होता है। तो बेसिकली ऐसा कुछ देखने को मिलेगा आपको, ऐसा। अभी मैंने दो सर्कल क्यों ड्रॉ किए? अंदर का पार्ट क्या था? हॉलो, और पूरा का पूरा, पूरा का पूरा मास वो यहाँ पे आएगा, इस रीजन में मास आएगा। अभी इमेजिन कर लेना, अंदर का पार्ट हॉलो है, ओके। तो ये इनर रेडियस हो गया आर वन, ये आउटर रेडियस हो गया R two, okay. What is outer, what is the area of outer circle? Pi R two square, inner circle pi R one square, ठीक, बराबर। हमको फाइंड करना है area of this hollow cylinder जहां मास हो। मास कहां था? यहां था ना, बराबर, वेरी गुड। तो मुझे बताओ, ये जो मैंने शेड कर दिया, ये शेडेड रीजन का एरिया कितना है?
Outer area minus, तो pi R two square minus pi, बताओ आंसर खत्म, done. This is how you should be solving. मैं करके देता हूं फिर भी, यहाँ ध्यान दो, यहाँ पे ध्यान दो, आंसर करेक्ट है, सही है, लेकिन पूरा मेथड अगर सॉल्व करोगे, what is Young's modulus? F L upon, जल्दी बताओ, ए डेल्टा एल। तुमको क्या फाइंड करना था? तुमको क्या फाइंड करना है? Compressional strain. What is compressional strain? What is compressional strain? What is strain? What is strain? अरे strain क्या होता है? डेल्टा एल बाय एल होता है। तो तुमको क्या फाइंड करना था? डेल्टा एल बाय एल, वो क्या आएगा? F upon A Y. F कितना आएगा? एम जी बाय फोर, क्योंकि चारों पे इक्वल लोड था। अगर टोटल लोड एम जी है तो हर एक पे एम जी बाय फोर है, ओके। और एरिया आएगा outer area minus inner area. ये जो आउटर एरिया है वो तुमने ही बताया, आउटर एरिया है pi R two square minus pi R one square, ये इनर एरिया हो गया, तो ए आ गया pi R two square minus R one square. Therefore delta L by L compressional strain, force, force कितना आया? M G by four. Area कितना आया? Area pi R two square minus R one square into क्या था, इंटू क्या था? Young's modulus वाई। तो हो गया ऑप्शन नंबर बी। अब wait wait wait, I have more questions to ask. मैंने बोला ना बहुत तरीके से पूछ सकते हैं। अगर पांच, पांच लेग दे दिए तो M G by five, pi R two square minus R one square into Y, ठीक। चार लेग है मतलब चार कॉलम्स है, लेकिन जो कॉलम का cross section है वो सर्कुलर नहीं है, वो मान लेते हैं स्क्वायर है with inner side length A small A and outer side length small B. समझ में आया? सर्कुलर नहीं है, ऐसा नहीं है, तो कैसा है? स्क्वायर जैसा है। ये इनर साइड लेंथ ए है और आउटर क्या है? बी है। तो what will be area in this case? B square minus A square. तो आंसर क्या आएगा? M G by four B square minus A square into Y. Okay done, that's it, हो गया क्वेश्चन खत्म। इस क्वेश्चन में एक छोटा सा प्रिंटिंग मिस्टेक था, द इनर एंड अनदर लिखा है वो आउटर है, the inner and another radii, another मतलब आउटर रेडाई, तो बस उतना ही डिफरेंस चेंज करना है, बस कुछ नहीं है। तो यहाँ पे लिख देना है आउटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, It's a good question again. If the work done in stretching a wire by 1 mm is 2 joule, एक एम एम से वायर को स्ट्रेच करना है, मतलब एक एम एम से वायर का लेंथ बढ़ाना है, उसमें कितना वर्क हो गया? दो जूल का वर्क हो गया। The work necessary for stretching another wire of same material, same material मतलब क्या constant? Young's modulus constant, but with double radius of cross section. तो पहले का रेडियस अगर आर है तो दूसरे का 2 आर है, and half the length, and half the length मतलब पहले का लेंथ एल है तो दूसरे का एल बाय टू है, बाय वन एम एम इज। ये क्वेश्चन ना जानबूझ के थोड़ा घुमा फिरा के बात की है। Work done in stretching a wire by one M M, तो पहले वायर का स्ट्रेच कितना था? वन एम एम, मतलब डेल्टा एल कितना था? वन एम एम। दूसरे वायर का भी कितना है? वन एम एम, मतलब वाई और डेल्टा एल हो गए कांस्टेंट, बराबर। गुड। अब देखते हैं सॉल्व कैसे करना है इसको। आपको पहले वायर को वन एम एम से स्ट्रेच करने में वर्क डन की वैल्यू दी है, दूसरे वायर की पूछी है। Do you remember what was work done in general? Half load into extension, extension मतलब डेल्टा एल, बराबर। गुड। डेल्टा एल या फिर स्मॉल एल, एक्सटेंशन कांस्टेंट है, ऐसा क्वेश्चन में बोल दिया, मतलब वर्क डन किस पे डिपेंड करेगा? फोर्स पे। लेकिन फोर्स के बारे में कुछ नहीं बोला, बताया कुछ नहीं। तो मैंने कल क्या बताया था आपको, अगर आपके पास कोई पैरामीटर जो अननोन है उसको डायरेक्टली कांस्टेंट मत मान लेना, एलिमिनेट करना। एलिमिनेट करोगे मतलब y equal to F L upon A small L, क्योंकि स्मॉल एल यूज करो स्मॉल एल, ठीक। तो what is F, what is F? Y A small L by capital L. इस इक्वेशन टू को इक्वेशन वन में सब्सटीट्यूट कर दो, तो from one and two, from equation number one and two you will have work done equal to half load, load is Y A, Y A small L by capital L, ये हो गया लोड इनटू एक्सटेंशन अलग से है और एक एल है, तो क्या बन गया? एल स्क्वायर बन गया, ठीक। तो work done is proportional to Y constant क्योंकि मटेरियल सेम था, एल स्मॉल एल कांस्टेंट क्योंकि दोनों का एक्सटेंशन सेम है, तो proportional to A by L, सही है ना? पक्का पक्का। लेकिन एरिया खुद किस पे डिपेंड करता है? किस पे डिपेंड करता है एरिया? अरे what is area? Pi R square. तो एरिया किसको प्रोपोर्शनल है? आर स्क्वायर को। तो work done is proportional to area, but area is proportional to R square, तो आर स्क्वायर बाय एल। हमको डब्ल्यू टू फाइंड करना था, डब्ल्यू वन दिया था, तो W two upon W one, what is W two upon W one from here?
R two by R two by R one का स्क्वायर और L one by L two. R two है टू आर और आर वन है आर, बोला ना डबल रेडियस, बोला कि नहीं, with double radius and half the length. L one की वैल्यू एल है तो इसकी कितनी है, एल बाई टू। तो W two by W one, R R cancel, two square four, L L cancel, ये टू ऊपर जाएगा एट एट। तो what is W two, eight times of W one. What is W one, कितना था, दो जूल था ना, तो आंसर कितना आएगा, sixteen joule, option number A. Next question done. तो बढ़े आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाए, पक्का पक्का ओके। तो अभी आप लोग बताओ कि क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करना है। The average depth of Indian Ocean is about 3000 meter. Average depth of Indian Ocean is 3000 meter. Very good. H की वैल्यू दे दी। The fractional compression, fractional compression मतलब basically delta V by V, मतलब क्या, volume strain of water at the bottom of the ocean is. तो 3000 मीटर डेप्थ पे डेल्टा वी बाई वी की वैल्यू क्या आएगी, इतना सिंपल क्वेश्चन है। Given modulus of water, bulk modulus of water is 2.2 into ten raised to 9 newton per meter square and G value print नहीं हुआ, 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर आना चाहिए, वो जी का वैल्यू 10 लेना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो क्वेश्चन समझा, इजी है। Did you understand the question? At a depth of 3000 meter what is the value delta V by V, बस इतना ही क्वेश्चन है। और आपको bulk modulus की वैल्यू दी है, तो कौन सा फॉर्मूला यूज होगा? Bulk modulus क्या था? Bulk modulus के इक्वल टू, हाँ के इक्वल टू डी पी, मतलब ठीक है डी पी लिखो डेल्टा पी लिखो, एक ही बात है। If you want to write down delta P that is okay. Delta P upon dV by V मतलब डेल्टा वी बाई वी। तुमको फाइंड ये करना है, delta V by V equal to delta P by K, delta P by K. What is delta P? Change in pressure, मतलब final pressure minus initial pressure. अभी इनिशियल प्रेशर तुमको कुछ बोला है क्या? नहीं। तो जब कुछ बताया ही नहीं हो तो इनिशियल प्रेशर क्या लेते हैं? Zero. What is P two? H rho G, ये फाइनल प्रेशर है, माइनस जीरो अपॉन के। एच की वैल्यू मतलब डेप्थ की वैल्यू 3000 मीटर है, 3000 मीटर है। तो what we will do is इसको लिख लेंगे 3000, 3 into ten raise to three, 3000। Density of water mention नहीं किया है ना, तो डेंसिटी ऑफ वाटर नहीं बोला है तो फिर कितना लोगे? 1000, 1000 इंटू जी की वैल्यू कितने लेंगे? 10, अपॉन के का वैल्यू कितना है?
Two point two into ten raise to ten raise to nine, ten raise to three, ten raise to three, ten raise to six और ये टेन, टेन रेस टू सेवन, नीचे टेन रेस टू नाइन, तो डिनोमिनेटर बचा ten raise to ten raise to two, यहाँ बचा यहाँ, ओके बराबर। हाँ हाँ, वो तो ऊपर जाके ten raise to minus two होगा, वो सब ठीक है, लेकिन आपको परसेंटेज में पूछा अगर देखा होगा तो ये फ्रैक्शनल वैल्यू है, दिस इज फ्रैक्शनल वैल्यू, तो ये फ्रैक्शनल वैल्यू आ गई। तुमको पूछा किसमें है, परसेंटेज में। परसेंटेज के लिए क्या करते हो, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करते हो। वेरी गुड। परसेंटेज में निकालना हो तो, परसेंटेज में निकालना हो तो मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करते हैं, तो ये ऊपर हंड्रेड नीचे हंड्रेड कैंसिल, कैंसिल हो गया। Three by two point two is one point three six, one point three six से आता है वो, देख लो आप, three divided by two point two, one point three six three six, तो वन पॉइंट थ्री सिक्स परसेंट हो गया, क्वेश्चन खत्म। Option number C. Next question, अगला question, a square lead slab of side 50 centimeter and thickness 10 centimeter is subjected to a shearing force on its narrow face of 9 into 10 raised to 4 Newton. The lower edge is riveted to the floor. How much will the upper edge be displaced? Shear modulus of lead is 5.6 into 10 raised to 9 Newton per meter square. तो पहले मेरे को बता दो कि क्वेश्चन समझा है क्या। क्वेश्चन समझा होगा तो आगे बात होगी। Read the question, go through it and tell me what have you understood, and I'll ask any one of you randomly what have you understood. Okay, इतना टाइम सफिशिएंट होता है क्वेश्चन पढ़ने के लिए। गुड। तो what have you understood from the question? पहले तो बताओ ये टू डी प्रॉब्लम है कि ये थ्री डी प्रॉब्लम है? Three D, very good, three D problem है। क्यों ऐसा? A square lead slab of side 50 centimetre, square lead slab. अब तक क्या था ना, अब तक हम लोग क्यूब की बात कर रहे थे। अब तक तुमने जहाँ पे भी चेंज इन शेप देखा है, मतलब modulus ऑफ रिजिडिटी की बात जहाँ पे हुई थी हमारी, तो वहाँ पे हमने क्या लिया था याद है? हमने लिया था क्यूब। क्या लिया था हमने? क्या लिया था हमने? Cube. What is the difference between cube and this question? यहाँ पे तो क्यूब नहीं है ना, नहीं, ये क्यूब नहीं है यहाँ पे, this is not a cube. तो बेसिकली क्वेश्चन फ्रेम करते वक्त उन्होंने कुछ चीजें चेंज कर दी। उन्होंने बोला है स्क्वायर लीड स्लैब, स्क्वायर मतलब face is square of side 50 centimetre, तो जो फेस है उसका साइड लेंथ है 50 centimetre and thickness 10 centimetre, and thickness 10 centimetre, thickness 10 centimetre है। अगर थिकनेस भी 50 सेंटीमीटर होता तो क्यूब बनता, क्योंकि क्यूब का length breadth and height are, height are same. यहाँ पे दो डायमेंशन सेम है, यहाँ पे दो डायमेंशन सेम है, तो फेस क्या है, स्क्वायर। लेकिन जो थिकनेस है ना, थिकनेस, थिकनेस 10 सेंटीमीटर है, तो थिकनेस कम है, मतलब ये थ्री डी स्ट्रक्चर तो है लेकिन ये क्यूब नहीं है। Okay, this is not a cube, तो ये थ्री डी स्ट्रक्चर है, गुड फाइन। यहाँ तो समझ में आया। तो थिकनेस आपको दिख रहा होगा, थिकनेस इज 10 सेंटीमीटर, तो ये जो साइड है ना, दिस इज 10 सेंटीमीटर थिक, ये पता होना चाहिए, बराबर। अब ये तुमको पता है, ऐसा मेरा अजम्पशन है, तो मैं यहाँ से हटा देता हूँ। आगे क्या बोला है, आगे बोला है कि इस पे हमने एक शियरिंग फोर्स लगा दिया ऑन इट्स नैरो फेस। पहली बात तो ये पता होनी चाहिए शियरिंग फोर्स टेंजेंशियल होता है हमेशा, क्योंकि तुम अगर नॉर्मल लगाओगे तो क्या चेंज होगा, वॉल्यूम, और अगर तुम टेंजेंशियल लगाओगे तो क्या चेंज होगा, शेप। तो शियरिंग फोर्स हमेशा टेंजेंशियल होता है, टेंजेंशियल। तो हमने टेंजेंशियल फोर्स लगाया, लेकिन किस पे लगाया, नैरो फेस। नैरो मतलब छोटा, तो ये यहाँ पे लगा दिया तुमने फोर्स, इस पे फोर्स लगा दिया, टेंजेंशियल फोर्स, शियरिंग फोर्स लगा दिया ऐसा। तो इससे क्या हुआ, इससे शेप चेंज हो गया। कैसे चेंज हो गया, ये मैंने बताया था सब लेयर शिफ्ट होंगे, सिर्फ, सिर्फ बेस को छोड़ के। बोले बेस को छोड़ के क्यों, क्या, क्या बोला है, the lower edge is riveted. You know what is the meaning of riveted, fix करना। रिवाइटेड मतलब फिक्स करना। हाँ, तो जो लोअर सरफेस है ना वो रिवाइटेड है, मतलब वो फिक्स है, इसको यहाँ पे तुमने चिपका के रखा हुआ है with the help of something, you have fix this one. तो ये इसका जो लोअर फेस है ना वो रिवाइटेड है, वो फिक्स है बेसिकली, तो ये तो नहीं मूव होगा। और जब ऐसा होता है तो ही शेप चेंज होता है। तो होगा ऐसा, शेप हो जाएगा चेंज, तो there is change in shape, because there is change in shape. इसके लिए तो वहां पे शियर ये वर्ड यूज किया ना, क्योंकि शेप चेंज होता है तो ही शियर ये वर्ड यूज होता है। तो शियर वर्ड यूज किया मतलब शेप चेंज हुआ है, this is what they are trying to tell you. तो ऐसा है, तो ऐसा हो गया, ठीक। अब आगे क्या बोला है, आगे बोला है how much will the upper edge be displaced. Upper edge कितना डिस्प्लेस हुआ, मतलब तुमको बेसिकली ये पूछा है डेल्टा एल। याद है क्या डिस्प्लेसमेंट को मैंने क्या नाम से डिनोट किया था, याद है ये, याद है क्या, क्या यूज किया था हमने यहाँ पे, ये डू यू रिमेम्बर, याद है कि नहीं? हम्म, ये पूछ रहा है तुमसे, you do you remember me like I remember you. Hmm, नहीं पता गाना आपको, एनरिके नहीं सुनते हो शायद। सो एनीवेज लेट इट बी, बहुत फेमस सॉन्ग है वो, you do you remember me. <laughs> पूछ रहा है तुमको याद है, याद कर लो, नहीं है तो फिर तो एनीवेज जोक्स अपार्ट, थोड़ा सा फॉर्मूला कॉन्सेप्ट याद रखोगे तो क्वेश्चन सॉल्व होंगे, नहीं तो Physics क्लीन बोल्ड करता है, समझ लो गए। चलो आगे क्या बोला देख लेते हैं। How much will the upper edge be displaced, तो डेल-, डेल्टा एल पूछा है, तो बताओ डेल्टा एल कैसे फाइंड करेंगे? सिंपल क्वेश्चन है, it's too simple, extremely simple. क्या दिया हुआ है वो देखो, क्या दिया है, shear modulus मतलब ईटा। डू यू रिमेम्बर, इसको हमने एल बोला था, डू यू रिमेम्बर इसको हमने थीटा बोला था। तो do you remember eta is F T by A theta, ये डिराइव किया है तुमने। और अगर आपको याद है theta is tan theta and tan theta is delta L by L, ऐसा था वो। तो delta L equal to F T L by A eta बन गया फॉर्मूला। एफ टी की वैल्यू दी है, ऑफ कोर्स दी है ना, यस। एल क्या करेंगे अब, एल क्या है इसमें, एल 50 सेंटीमीटर कि 10 centimetre, 50, of course 50। I will tell you a smarter way to do this, तो तुम स्मार्ट हो तो होना चाहिए ना, होना चाहिए। एफ टी एल, ठीक, ये एल, ये एल तुमने बताया कितना लोगे, 50, क्योंकि ये 50 था, ये भी 50 था। एक काम करता हूँ, ये जो साइड है ना, ये साइड के थिकनेस को टी बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं, टी। ए, ए पता है क्या होता है एरिया, जिस सरफेस पे फोर्स लगा उसका एरिया। फोर्स कहाँ लगा, नैरो सरफेस पे, ऊपर के। तो what is the area of narrow surface, what is the area of rectangle? अरे अगर यहाँ से यहाँ तक एल है, फेस क्या था, स्क्वायर था कि नहीं, स्क्वायर था ना, फेस, फेस स्क्वायर था, face, front face, back face. तुमने फोर्स कहाँ लगाया, नैरो एज पे, नैरो फेस पे। तो एरिया किसका, नैरो फेस का। तो what is the narrow face, rectangle है कि नहीं है, उसमें से एक साइड क्या है टी, थिकनेस इज टी, और दूसरा साइड क्या है एल। तो what is area, area, area L into L into T. Okay, हो गया area L into T, L L cancel. Area किसका, जिस पे फोर्स लग रहा है, किस पे फोर्स लग रहा है, ऊपर के सरफेस पे। वो क्या है, वो स्क्वायर नहीं है, वो रेक्टेंगल है। तो थिकनेस इनटू लेंथ, थिकनेस इंटू लेंथ, ये एरिया है। और ये जो एल था वो फ्रंट फेस का ही एल था, तो एल आ गया, तो एल और एल हो गया कैंसिल। अभी मिस्टर लास्ट बेंच, हम हमारी भाषा में बैक बेंचर बोलते हैं, तो मिस्टर बैक बेंचर, अभी इसमें सिर्फ हमको डालना है वैल्यूज। तो delta L equal to, what is F T value, what is F T value? Nine into ten to four, nine into ten to four upon what is thickness, कितना था थिकनेस, थिकनेस कितना था? टेन, टेन क्या किलोमीटर, टेन सेंटीमीटर, तो ten raise to minus two. What is the value of eta? Five point six into ten raise to nine. इसको सॉल्व कर लेंगे और बहुत सिंपल है। आई टेल यू, सॉल्व करना ही नहीं है, you are not suppose to solve this. Pay attention here. Ten raise to nine और टेन, टेन रेस टू टेन, उसमें से दो गए आठ, ऊपर चार है नीचे आठ है, तो कितना बचा? माइनस फोर बचा, बराबर, राइट, सही है। What is, what is nine by five? One point eight, ठीक, बराबर, one point eight. What is nine by ten? Zero point nine. Nine by five one point eight, nine by ten zero nine point nine by ten zero point nine. तो हमारे पास नाइन बाई फाइव पॉइंट सिक्स है, तो आंसर जीरो पॉइंट नाइन से वन पॉइंट एट के बीच में देखना चाहिए। और वैसे भी सेम है, वाह गुड, सब कुछ सेम है, तो डोंट वरी। तो वन सिक्स वन सिक्स, तो नाइन बाय फाइव पॉइंट सिक्स कितना हो गया? वन पॉइंट सिक्स, बराबर, सही है। आंसर किसमें है? सेंटीमीटर या एम एम में है, बराबर। What is one M M? Ten to minus three metre. ये कितना है? माइनस फोर, इसका माइनस वन इसको दे दो, कितना हो गया? Zero point one six into ten raise to minus three, तो कितना आ गया? कितना आया? Zero point one six M M है क्या आंसर में? Option number A. और नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, अगर इसी को क्यूब बना देते तो, इसी को क्यूब बना देते तो, अगर ये क्यूब बन जाता तो टी और एल की वैल्यू सेम हो जाती है ना, तो यहाँ पे टी के यहाँ पे क्या आता? एल आता, बस that is, that is the only change. तो ये टेन के जगह पे फिफ्टी लिखते, दैट्स इट। चलो अगला question, the area of cross section of steel wire is point one centimetre square. एक स्टील वायर है, उसका area of cross section आपको दिया है पॉइंट वन सेंटीमीटर स्क्वायर और उसका Young's modulus का वैल्यू दिया है two into ten raise to eleven newton per metre square. वो कभी भी न्यूटन पर मीटर स्क्वायर होता है, न्यूटन मीटर स्क्वायर नहीं होता है, तो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर।
The force required to stretch by 0.1% of its length is, तो उसका wire का लेंथ 0.1% से बढ़ाना है तो कितना फोर्स रिक्वायर्ड है ये बताओ। तो बताओ, अभी भी जिनको क्वेश्चन नहीं समझा मैं समझा देता हूँ। एक स्टील wire है, उसका cross section area 0.1 centimetre square है। सबसे पहले तो मुझे ये बताओ, without taking any time, centimetre square metre square में कितना होता है? टेन टू माइनस फोर, और जीरो पॉइंट वन पहले से था तो टेन टू माइनस फाइव हो गया ए का वैल्यू, बराबर। Young's modulus का वैल्यू आपको दिया हुआ है, आपको पूछा है कि लेंथ पॉइंट वन परसेंट से बढ़ाना है। What is the meaning of that? Delta L by L equal to ten raise to minus three. Delta V by V कल मैंने बताया था, कल ही हुआ, मैंने कल बताया था कि अगर डेल्टा वी बाई वी या फिर वॉल्यूम का चेंज पॉइंट वन परसेंट है, पॉइंट वन परसेंट, परसेंट को नंबर में कैसे कन्वर्ट करते हो? डिवाइड बाय हंड्रेड, हंड्रेड जाएगा ऊपर तो टेन रेस टू माइनस टू और point one ten raise to minus three. तो मैंने कल ही पूछा था अगर वन परसेंट चेंज हुआ तो क्या, जीरो पॉइंट वन परसेंट चेंज हुआ तो डेल्टा वी बाई वी की वैल्यू क्या, जीरो पॉइंट जीरो वन परसेंट हुआ तो क्या, याद है क्या? ये कल ही हुआ था ना ये क्वेश्चन, कल ही हुआ था। तो सेम लॉजिक इस पे भी है। Delta, what is the percentage change in length? Point one, तो what will be delta L by L? चलो मैं आज रिपीट कर देता हूँ, लेकिन नेक्स्ट टाइम से नहीं चाहिए क्योंकि क्वेश्चन ओरल है, ये डायरेक्ट फटाफट सॉल्व होता है। ये चेंज इन लेंथ कितना है? 0.1%। किसका 0.1%? ओरिजिनल का, ओरिजिनल लेंथ का। तो व्हाट इज 0.1%? 0.1 बाय 100, ठीक है। तो ये डेल्टा एल बाई एल, ये 100 ऊपर गया टेन रेस टू माइनस टू और पॉइंट वन तो टेन रेस टू माइनस थ्री, ये आ गया आपके पास टेंसाइल strain या फिर लॉन्गिट्यूडनल strain आ गया। ओके, आपको क्या फाइंड करना है? फोर्स। तो Young's modulus का फॉर्मूला यूज करेंगे, F L by A delta L, या फिर इसको लिखने का थोड़ा सा तरीका मैं चेंज कर देता हूँ, इसको लिखता हूँ ऐसा चलता है और इसको शिफ्ट कर देते हैं वहां पे। तो फोर्स क्या बन गया? फोर्स आ गया Y A delta L by L. What is Y? Two into ten raise to eleven. Area मैंने अभी बताया पॉइंट वन सेंटीमीटर स्क्वायर मतलब point one ten raise to minus four मतलब ten raise to minus five metre square में टेन रेस टू माइनस फाइव आ गया एरिया। अब भी बताया मैंने कैसे कन्वर्ट करते हैं। डेल्टा एल बाई एल कितना आया है? हाउ मच? कितना कितना? तो टेन रेस टू माइनस एट और टेन रेस टू इलेवन, टेन रेस टू थ्री आएगा ना, थ्री। ग्यारह में से आठ गए तीन, तो दो इंटू हजार मतलब दो हजार, तो दो हजार न्यूटन का फोर्स है, ऑप्शन नंबर बी है।
तो we can actually go little slow also, लेकिन रिमेंबर, रिमेंबर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आपके पास एक क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए एवरेज टाइम वन मिनट होता है, एवरेज टाइम। तो स्पीड तो आपको अभी से प्रैक्टिस करना पड़ेगा। हम कम स्पीड से जा सकते हैं लेकिन that will not help you. Remember competition is very high even for CET. अच्छे कॉलेज में चाहिए ना admission, C S, computer science, A I D S, A I M L, 99.8 के ऊपर लगता है परसेंटाइल। हम्म, 99.8 के ऊपर लगता है, ऊपर। इस साल का कट ऑफ 99.84 का था। तो फिर दैट इज द रीजन कि मैं थोड़ा सा फास्ट फास्ट करवाता हूँ, कैलकुलेशन के ट्रिक्स सीखने पड़ेंगे, प्रैक्टिस करना पड़ेगा, तो स्पीड थोड़ा सा बढ़ाओ, गुड फॉर यू। तो ये क्वेश्चन पढ़ने में आपके जाने चाहिए 10 से 15 सेकंड सिर्फ। तो बताओ क्वेश्चन क्या है और उसका मतलब क्या है। तो यहाँ से स्टार्ट करना पड़ेगा कि क्वेश्चन पढ़ते कैसे है। देखो मैं यहाँ से स्टार्ट करता हूँ, क्वेश्चन पढ़ते कैसे है, उसमें क्वेश्चन में क्या पूछा है वो समझते कैसे है। थोड़ा पहली बार स्लो फिर फास्ट कर देंगे। स्टील वायर ऑफ लेंथ, मतलब तुमको लेंथ पता है, स्टील वायर बोला है, स्टील वायर क्योंकि आगे दूसरा वायर भी आ सकता है। Steel wire of length, length दे दिया, area of cross section दे दिया, stretches by same amount, same amount, stretches by same amount, delta L constant हो गया, as that of copper wire, दूसरा वायर आ गया, उसका लेंथ है 3.5 और उसका cross sectional area है something something some value 4 into ten raise to minus five, under a given load, given load मतलब दोनों पे लोड सेम है तो फोर्स भी सेम हो गया, फोर्स सेम हो गया, डेल्टा एल सेम हो गया, ये आ गया। Ratio of Young's modulus of steel to that of copper is done. तो इतना टाइम लगना चाहिए कोई क्वेश्चन पढ़ के पूरा समझने में और फॉर्मूला याद करने में। Given load, load constant, F constant, stretch by same amount, delta L constant, done, खत्म। रेशियो किसका है? Young's modulus का। तो Young's modulus का फॉर्मूला क्या है? क्या है? Y equal to F L by A delta L. ठीक, इसमें क्या क्या कांस्टेंट था? ओके, तो जब रेशो लोगे Y स्टील, क्योंकि Y is proportional to L by A, तो जब तुम रेशो लोगे ना Y steel upon Y copper, तो L steel upon L copper A copper by A steel, बस इतना करना पड़ेगा। Length of steel wire 4.5 था अगर क्वेश्चन ढंग से पढ़ा होगा तो, और कॉपर का 3.5 था, ऐसा कुछ तो था, था कैसा? यस। और एरिया अगर आप देखोगे तो ये कॉपर का है 4 into ten raise to minus five और इसका कितना है 3 into ten raise to minus five, सही है? Yes, ten raise to minus five हो गया। अभी एक काम करते हैं, कैंसल कैंसल, 1.5 टू जा 1.5 थ्री जा, 1 जा एंड 2 जा, हो गया। ऊपर है 6, नीचे है 3.5।
1.7, that is 60 by 35। 5 का टेबल होता है ये, 60 by 35, 60 by 35, 5 12 था और 7 था, 12 बाई 7 होता है 1.7, 1.7। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन भी सिंपल ही है। A sphere contracts in volume by 0.01%. जल्दी बताओ what is delta V by V? 10 raised to minus 4, minus 4, 0.01% है तो परसेंट 10 raised to minus 2 होता है और 0.01 10 raised to minus 2 मतलब delta V by V is 10 raised to minus 4. When taken to the bottom of a sea 1 kilometer deep, मतलब H की वैल्यू मिल गई 1 kilometer, that is 1000 meter. Very good. The bulk modulus of material of sphere is, आपको bulk modulus पूछा है और आपको डेंसिटी ऑफ सी वाटर बता दिया है 1000 kilogram per metre cube. Bulk modulus का वैल्यू पूछा है तो what is the formula for bulk modulus? K equal to dP upon dV by V. What is dP? H rho G. What is dV by V? उसका वैल्यू तो पता है ना। What is depth? 1 kilometre मतलब 1000 मीटर। डेंसिटी ऑफ वाटर कितना दिया हुआ है? 1000। जी का वैल्यू भी कितना ले लोगे? 10। फिलहाल तो ले लो। अच्छा 9.8, ये दिख रहा है 9.8, 9.8, 4.9, 4.9। तो फिर एक काम करेंगे 9.8 लिख देंगे। And what is this delta V by V? 10 raised to minus 4, ठीक है, 6 और ये माइनस फोर ऊपर आ जाएगा तो 9.8 into ten raised to 10 newton per metre square, option number B. Next question, अगला question, the metal cube of side 10 centimetre, एक मेटल क्यूब है जिसका साइड लेंथ 10 सेंटीमीटर है, it is subjected to shearing stress. Shearing stress मतलब फोर्स अपॉन एरिया कितना है? 10 raised to 4 newton per metre square. The modulus of rigidity if the top of the cube is displaced by 0.05 centimeter with respect to its bottom s. तो ये क्वेश्चन भी डायरेक्टली सॉल्व होता है, सिर्फ क्वेश्चन अच्छे से समझ लो। मेटल क्यूब, क्यूब का तीनों साइड सेम डायमेंशंस का होता है, तो length breadth and height are same, तो एल की वैल्यू सेम है। कितनी है? 10 सेंटीमीटर, मतलब 10 raised to minus 1 metre. Subjected to shearing stress, stress directly बता दिया आपको, ठीक। modulus ऑफ रिजिडिटी पूछा है, if the cube is displaced by 0.05, 0.05 centimetre, मतलब डेल्टा एल का वैल्यू दिया है। व्हाट इज रिजिडिटी modulus का formula?
नहीं, shearing stress upon shearing strain. अब ऐसा क्यों? क्योंकि तुमको डायरेक्टली शियर stress की वैल्यू बता दी ना, बताया कि नहीं डायरेक्ट वैल्यू, तो तुमको stress डायरेक्टली पता है। Upon shear strain, upon shear strain वो क्या होता है? डेल्टा एल बाय एल, ठीक, correct. What is shear stress का value? Ten raise to four. What is delta L? Zero point zero five, zero point zero five centimetre. नहीं लिखूँगा मैं, क्यों नहीं लिखूँगा? नीचे क्या है? एल, और एल भी किसमें है? सेंटीमीटर, तो सेंटीमीटर सेंटीमीटर हो गया कैंसल, तो टाइम वेस्ट मत करो खुद का। व्हाट इज 0.05? ये 10 तो ऊपर चला गया, ऊपर गया, चलो ऊपर गया तो टेन रेस टू फाइव हो गया, नीचे क्या आ गया? Five into ten raise to minus two, ऊपर जाएगा plus two, hundred by five twenty, तो twenty into ten raise to five या two into ten raise to six, ऐसा कुछ आंसर आना चाहिए, newton per metre square. Two into ten raise to six, option number A. अगला question, next question. A copper wire of length 2.4 meter and a steel wire of length 1.6 meter, both of diameter 3 mm, diameter same मतलब radius same मतलब area of cross section same, diameter same मतलब radius same मतलब area of cross section same, A बन गया constant, याद रखना ये। Are connected end to end, end to end connection मतलब series connection, end to end मतलब और side by side मतलब parallel. When stretched by a load, क्योंकि अगर एंड टू एंड कनेक्टेड है तो जो नीचे का वायर होगा लोड उस पर लगेगा, तो जितना लोड नीचे की वायर पे उतना ही लोड ऊपर की वायर पे, तो लोड भी बन गया कांस्टेंट, एफ भी कांस्टेंट है। Okay, the net elongation, net elongation is found to be 0.7 mm। The load applied is, Y copper और वाई स्टील दिया है। Net elongation, what is the meaning of net elongation? जब आप yes delta, delta L one plus delta L two, क्योंकि दो वायर थे, वो हमने पीछे क्वेश्चन सॉल्व किया ना, उसी टाइप का क्वेश्चन है। मैं डायग्राम वहीं से उठा लेता हूँ, बेटर ऑफ ये वाला। This is the question that we are talking about. और एक चीज तुम और नोटिस करोगे यहाँ पे, ऑफ कोर्स अब तक कर लेनी चाहिए थी। देखो जो लोग एग्जाम क्रैक करते हैं ना अच्छे रैंकिंग से, ये डिफरेंस होता है, वो इतने क्वेश्चंस प्रैक्टिस करते हैं कि उनको चीजें याद रहने लगती है। और basically you also understand one more thing from here. What do you notice end to end में, सीरीज कनेक्शन में?
सीरीज कनेक्शन के क्वेश्चन में एरिया हमेशा कांस्टेंट दिया होता है, हाँ? और पैरेलल के जब आएँगे ना उसमें लेंथ कांस्टेंट दिया होगा। तो this is how you should start thinking now कि पहले भी मैंने क्वेश्चन सॉल्व किया था एंड टू एंड का सीरीज का, उसमें भी एरिया कांस्टेंट था, वहाँ पे डायरेक्ट हुआ था एरिया सेम है, यहाँ बोला डायमीटर सेम है मतलब रेडियस सेम है मतलब एरिया सेम है। ओके, तो ये छोटे छोटे चीजें हैं which will make a big difference. Coming to the point, पहला वायर यहाँ पे उल्टा बोल दिया कॉपर है, दूसरा चलो स्टील है, जो भी है। नेट इलोंगेशन, क्योंकि तुमने लोड लगाया नीचे तो दोनों इलोंगेट होंगे। Net elongation L net, small L, delta L, जो बोलना है बोल दो। Net elongation will be L one plus L two, elongation of first wire plus elongation of second wire कितना है, पॉइंट सेवन एम एम। ओके, मैं एम एम को एम एम रखता हूँ, बाद में देखेंगे, कन्वर्ट करने का काम बाद में करेंगे। पूरा क्वेश्चन पढ़ने के बाद तुमको क्या पूछा है, लोड, लोड पूछा है ना, यस, ठीक। अब लोड इस इस में लाएँगे कैसे, डू यू रिमेम्बर, वो तो अभी याद है ही आपको, I know you remember, it is F L upon A small L, small L मतलब डेल्टा एल। तो what is small L, what is small L, F L by A Y, ठीक। तो एल वन क्या आएगा, एफ वन इज एफ, क्योंकि दोनों पे फोर्स क्या है same, F one F two same है। लेंथ, लेंथ दोनों का सेम था क्या, नहीं था, तो कैपिटल एल वन, ये मैं स्मॉल एल वन लिख रहा हूं। एरिया सेम है क्या, यस। Young's modulus सेम है क्या, नो। एल वन और एल टू क्या आएगा फिर, F L two upon A Y two. ये equation number two equation number one में सब्सटीट्यूट कर दो। तो from one and two, from one and two, what is L one, जल्दी जल्दी जल्दी, F L one by A Y one, F L two by A Y two equal to zero point seven M M. Convert कर ही लेते हैं अब, ठीक। जीरो पॉइंट सेवन एम एम मतलब zero point seven into ten raise to minus three, zero point seven का पॉइंट हटा दिया तो ten raise to minus four आ गया, मीटर में आ गया। F by A common, L one by Y one plus L two by Y two. Okay, force find करना है, फोर्स हमको फाइंड करना है। Okay, area pi R square, क्या होता है एरिया, पाई आर स्क्वायर। तो फोर्स तो फाइंड करना है, एरिया आ गया pi radius square. L one की वैल्यू थी टू पॉइंट फोर और वाई वन था one point two into ten raise to, ten raise to Young's modulus में क्या है दोनों के पास? टेन रेस टू 11 है। तो एक काम करो ना, दोनों में टेन रेस टू 11 है ना, दोनों में है ना, हाँ, तो दोनों में है तो दोनों में से कॉमन निकाल लेंगे। आ गया कॉमन टेन रेस टू 11। ओके, तो ठीक, अब मैं अंदर नहीं लिखूँगा फिर क्योंकि कॉमन निकाल लिया। Plus what is L two, what is length of second wire? 1.6, और ये आ गया 2 क्योंकि स्टील था। Okay, equal to seven into ten raise to minus four, बराबर। डायमीटर कितना था? तीन एम एम। रेडियस कितना हो गया? 1.5 M M. 1.5 M M, what is M M? Ten raise to minus three, उसका square ten raise to minus six, क्योंकि ये आर स्क्वायर है, तो टेन रेस टू माइनस सिक्स और टेन रेस टू 11 और 1.5 का स्क्वायर 2.25, कितना आ गया? 2.25। ठीक, जहाँ तक क्लियर? पक्का पक्का क्लियर? ओके, अब ब्रैकेट के अंदर वन जा एंड टू जा, दिस इज वन जा एंड टू जा, दिस इज वन जा एंड जीरो पॉइंट एट जा, तो 2.8 आ गया, तो मल्टीप्लाइड बाय 2.8 आ गया, इक्वल टू सेवन इंटू टेन रेज टू माइनस। कर लो अभी सॉल्व इसको, सिंपल, सिर्फ आंसर पाए में है क्या वो देख लेना, नहीं न्यूमेरिक है कोई बात नहीं। This is minus six plus eleven, five, five ten raise to five वहाँ जाएगा, टेन रेस टू माइनस फोर के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा 1, मतलब, मतलब आ गया 10। 7 था, 7 में पाई आ गया, 7 में 2.25 आ गया और डिवाइड हो गया 2.8 से, बराबर। पहले आंसर देख लो, आसपास में कुछ नहीं है तो डायरेक्टली भी हो जाएगा। Look what you will do is in this case, सबसे पहले रिमेंबर 2.25 इंटू पाई, पाई की वैल्यू कितनी होती है? 3 मान के चलो। What is 2.25 into 3? 6.75, करेक्ट है ना? लेकिन वो 3.14 था, तो मैं 7 मान लूँ, 7, यस, 7 इंटू 7 40, 49, 49, ठीक है, 49, 49 को 48 मान लो, 49 को 50 मान लो, तुम्हारी मर्जी। चलो मैं 48 कर देता हूँ, याद रखना 49 को क्या कर लिया 48, नीचे 2.8 को 3 कर लिया। What is 48 by 3? 16, 16 ना, बराबर, पक्का पक्का, श्योर श्योर। हम्म, Look at the option, option B, क्योंकि देखो क्या है, ये आपका बन जाएगा, टोटल बन जाएगा 180, क्योंकि ये 10 भी था साथ में, 10 था ना, 10 था ना वहां पे। ये पूरा तुम, तुमने क्या बना लिया, 1.6 कि 16, 16। नंबर्स पे ध्यान दो, मैं वापस बता रहा हूं, ध्यान दो। 2.25 इंटू पाई सात, सात इंटू सात फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन मतलब forty eight, forty eight by three sixteen, sixteen into ten one sixty, one sixty. हमने रफ कैलकुलेशंस किए, ऊपर 49 था, मैंने 48 लिया, तो नंबर आपका 160 के ऊपर जाएगा, तो कितना आएगा 180। 180 मतलब 1.8 इंटू टेन रेज टू टू आ गया न्यूटन में। तो आंसर में यूनिट्स भी गलत दिए हुए हैं, पूछा लोड है, दिया मीटर है, तो आएगा क्या? नहीं, क्या आएगा? न्यूटन, न्यूटन नहीं।